आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं एक छोटी सी कहानी से एक बच्चा था मानव, बच्पन में वो साइकल की जित कर बैठा उसके पास छोटे मोटे खिलोने तो थे, लेकिन साइकल नहीं थी उसे लगता था मुझे बस एक साइकल मिल जाए उस दिन मैं खुश हो जाऊंगा और किस्मत से एक दिन वो आ गया जब मानव के पास शम जमाती हुई नहीं साइकल आ गई सच में उस दिन वो बहुत खुश हुआ नहीं साइकल जो मिल गई थी लेकिन धीरे धीरे वो फिर उसी हालात में आ गया अब उसे लगता था कि जिस दिन वो स्कूल छोड़ देगा और बड़ा हो जाएगा उस दिन वो खुश हो जाएगा वो इंतजार करता रहा और एक दिन आया जब उसका एडमेशन कॉलेज में हो गया नए-ने कॉलेज में वो बड़ा खुश था अब स्कूल वाला डिसिप्लिन उसे फॉलो नहीं करना था स्कूल की बंदिशे अब कॉलेज की आजादी में बदल गई नए-नए दोस्त, नए-नी क्लासेज, सब कुछ नया-नया जिन्दगी जैसे एकदम बदल चुकी थी कुछ दिन तक यह चलता रहा लेकिन अब उसे फील होने लगा कि नौकरी मिल जाना सच्ची उपलब थी जिस दिन मेरी नौकरी लग गई उस दिन मैं खुश हो जाओंगा उसने मेहनत करना शुरू की और एक दिन सरकारी नौकरी में सिलेक्ट हो गया उसका सपना पूरा हो गया था उसने जॉइन किया, काम करना शुरू किया शुरू के कुछ दिन बहुत अच्छा चलता रहा बाद में उसे महसूस होने लगा कि नौकरी तो सभी करते हैं जीवन में अच्छा लाइफ पाटनर मिलना बड़ी उपलब थी है जिस दिन पूरी तरह सैटल हो जाऊंगा उस दिन मैं खुश हो जाऊंगा अब लड़की की तलाश शुरू की गई रिष्टे आने लगे और फाइनली जैसा वो चाहता था एक लड़की से मानव की शादी हो गई बच्चे हुए उसकी जिन्दगी बदल गई थी लेकिन वो अब भी खुश नहीं था जिन्दगी भी उलच चुकी थी अब वो सूचता था बच्चे सैटल हो जाए और फाइनली जिस दिन रिटार्मेंट होगा उस दिन मैं सच में खुश हो जाऊंगा और एक दिन वो भी आ गया जब वो रिटार्मेंट हो गया लेकिन मानव अब भी खुश नहीं था एक दिन मानव मंदिर जाता है और भगवान से कहता है जिस दिन मैं मर जाऊंगा उस दिन मैं खुश हो जाऊंगा ये कहानी सिर्फ एक मानव की नहीं लगभग सभी मानवों की है हम सोचते हैं कि एक ऐसा पल आएगा जब हम खुश हो जाएंगे उस पल के लिए मर मर के जीते हैं उस एक पल के लिए कई महीने कई साल इंतजार करते हैं खुशी मिलती भी है पर ठैरती नहीं क्यों? क्योंकि हमने खुशी को हमेशा बाहरी आबजेक्ट्स में देखने की कोशिश की कस्तूरी हिरन कस्तूरी की खुश्बू में पागल होकर उसकी खोज में पूरे जंगल भटकता है उस कस्तूरी की खोज में जो कि उसके भीतर ही होती है खुशी भी उस कस्तूरी की तरह ही होती है जो ये समझ जाता है उसे बाहरी परेशानियां परेशान नहीं कर सकती तो दोस्तों अपने भीतर की कस्तूरी को पहचानिए भीतर से खुश रहिए क्योंकि खुशी बाहर नहीं आपके भीतर ही है याद रखिए happiness is a direction not a place आपके पास जो है उसमें खुश रहिए और जो नहीं है उसे पाने के लिए excited रहिए जिन्दगी एक वीडियो गेम की तरह होती है लेकिन वीडियो गेम से थोड़ी सी अलग इसमें कोई redo बटन नहीं होता कोई level पार करने के लिए फिर से chance नहीं मिलता अगर game over हो गया तो game over हो गया हम work life balance की बात करते हैं क्यों ना हम work life balance को life work balance कहें अगर जिन्दगी खुबसूरत हुई तो आपकी job या work खुद ही खुबसूरत हो जाएगा हॉरवर्ड प्रोफेसर शौन एकर happiness advantage की बात करते हैं शौन कहते हैं कि 75% job success इस बात पर निर्भर नहीं करती कि आप कितने प्रदीबाशाली हैं आप कितने smart हैं बलकि इस बात पर निर्भर करती हैं कि आप कितने खुश हैं अगर आप खुश होंगे आपका intelligence level भी बढ़ेगा आपकी creativity भी बढ़ेगी आपकी productivity भी बढ़ेगी आप ज्यादा पैसे भी घमाएंगे और आप ज्यादा जीएंगे भी इसलिए आपकी सबसे पहली job है खुश रहना दुनिया की सबसे बड़ी उपलब दी कोई पैसा, पद, पावर, लोगप्रीत नहीं बलकि यही दो उक्षर का शब्द है खुशी जो आज दुनिया के लिए बहुत दुरलब हो गया है हम सोचते हैं कि जिन्दगी में हम कुछ बन जाएंगे कुछ पा लेंगे, कहीं पहुँच जाएंगे तो हम खुश हो जाएंगे चीजों को, घटनाओं को शांत मन और धीरच के साथ स्विकार कीजिए हर दिन एक जशन है कोई भी पैंटिंग किसी एक रंग की हो अच्छी नहीं लगती आपके जिन्दगे, प्रंटिंग, दुख, संघर्ष, अभाव, उत्साह, निराशा सभी जीवन के रंग है इसलिए खुश होने के लिए किसी वक्त का इंतिजार मत कीजिए क्योंकि वो वक्त आज है वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरू कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में जैहे